नमस्कार, मैं Dr.Sadhana Srivastava, उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय प्रयागराज से। प्यारे विद्यार्थियों, आपका स्वागत है। कोरोना के बाद हम पहली बार मिल रहे हैं कोविड नाइन्टीन के संकटों के साथ। एक बार फिर से हम आए हैं आपके अंदर वो उत्साह और लगन जगाने जो आपको ये बता सकता है कि आपको आगे क्या करना है और कैसे सफल होना है। पत्रकारिता जगत और मीडिया में अपार संभावनाएँ हैं और अपार चुनौतियाँ भी हैं। इसके मद्देनज़र मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगी कि सपनों की उड़ान और हौसलों से पूरे होंगे अरमान। तो आज की क्लास में मैं आपको ये बताऊंगी कि उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय कौन-कौन से पत्रकारिता से जुड़े कोर्सेज चला रहा है और आप ऐसे कौन-कौन से कोर्सेज कर सकते हैं जिनको करने के बाद आपका भविष्य भी उज्जवल होगा और आपके अंदर रचनात्मक और क्रियात्मक क्षमता का विकास भी होगा। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको उत्साह और एक मोटिवेशन की ज़रूरत है, एक एनर्जी की ज़रूरत है जो कहीं ना कहीं आपके अंदर है, लेकिन उसको एक हवा देने की ज़रूरत है। तभी आपके अंदर जो छोटी सी चिंगारी है वो एक आग बनेगी और उस आग से पूरा जहां रोशन होगा। तो हमारा विश्वविद्यालय जो भी कोर्सेज चला रहा है या आप इन कोर्सेज को करके क्या कर सकते हैं, कहाँ पे जा सकते हैं, उनका पाठ्यक्रम कैसा है। मैं यहाँ विश्वविद्यालय के प्रयागराज फाफामऊ कैंपस में बैठती हूँ। Dr.Sadhana Srivastava पत्रकारिता विभाग में असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ। आप लोग काफ़ी बार फ़ोन करते हैं और कई ऐसी जिज्ञासाएं होती हैं जिसमें आपको कोर्स के बारे में पता ही नहीं होता है कि किस कोर्स को करने से आप क्या करेंगे और कहाँ जाएंगे, किस कोर्स का स्ट्रक्चर क्या है और उसको करने के बाद आप कैसे अपने जो भी आपकी संभावनाएं हैं उनको तलाश सकते हैं, अपने करियर में नई उड़ान भर सकते हैं और कैसे मीडिया में अच्छा काम करके ना सिर्फ आप अपना, अपने परिवार का, समाज का, देश का, बल्कि वैश्विक स्तर पर आप एक उत्साह के साथ में आगे आ सकते हैं। इससे पूर्व में मैंने एक वीडियो डाला था कि पत्रकारिता एवं जनसंचार में करियर की संभावनाएं। तो जब करियर ऑप्शंस की बात की थी, कुछ मेरे और भी वीडियो पड़े हुए हैं, आप जब UPRTU study online पे जाएंगे तो आपको देखने को मिलेंगे।
साथ में आज मैंने बताने के लिए एक स्पेसिफिक मैंने जब उन आपके ही प्रतिक्रियाओं और फीडबैक से मुझे हमेशा उत्साह और हौसला मिलता है, क्योंकि दोस्तों, मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जब आप हैं तो हम हैं, और जब हम हैं तभी हम इस उत्साह के साथ में आपको बता सकते हैं, समझ सकते हैं कि आपको कैसे और क्या होगा। आपकी प्रतिक्रियाओं और फीडबैक के आधार पर ही ये एक विशेष लेक्चर मैंने तैयार किया है, जिसमें कि मैं आपको अब बताऊंगी कि कौन से कोर्स यहाँ हमारा विश्वविद्यालय चला रहा है। हमारा विश्वविद्यालय सबसे पहले एमजे, जिसे कि हम परास्नातक डिग्री कहते हैं या पीजी डिग्री कहते हैं, पत्रकारिता की मीडिया की ये चला रहा है। इसके लिए आप किसी भी विषय में अगर स्नातक हैं, यानी कि आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है, आपके अंदर कुछ लिखने पढ़ने और कुछ कर गुजरने की क्षमता है, चाहे आप किसी भी डिसिप्लिन के हों, साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स, आप ग्रेजुएट होना चाहिए इसके लिए आपको। और ये हमारा दो साल का कोर्स है जो कि सेमेस्टर सिस्टम पे है और जिसमें अलग-अलग पेपर पढ़ाए जाते हैं, जिसमें आपके जिन पेपर्स की चीज़ों की बारे में इसमें आपको जनसंपर्क, विज्ञापन, सिद्धांत, टेलीविज़न, प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक, फिल्म, सभी पेपर्स के बारे में विस्तार से जानकारी दी जाती है। विकास पत्रकारिता, ऐसे कई सारे जो भी देश के वैश्विक समाज से जुड़े मुद्दे हैं, सबके बारे में पढ़ाया जाता है। दूसरा जो हमारे यहाँ का सबसे पॉपुलर कोर्स है, जिसको करके आप फील्ड में संभावनाएं ले सकते हैं, वो कोर्स है आपका PGDJMC। जैसा कि आपको नाम से ही दिख रहा है कि एक पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा कोर्स है पत्रकारिता एवं जनसंचार में, जो कि एक साल का है और ये भी सेमेस्टर पद्धति से है। इसको करने के बाद ये एक प्रोफेशनल कोर्स है। इसको करने के बाद आप फील्ड में काफ़ी अच्छा कर सकते हैं, पत्रकारिता की बारीकियों को जान सकते हैं। अब आप ये कह सकते हैं कि जब हम ये करके सब कुछ जान लेंगे तो हमें एमजे करने की क्या ज़रूरत है। तो एमजे और PGDJMC में काफ़ी अंतर है और जो सबसे बड़ा अंतर आता है वो आपको एमजे एक बहुत बड़ा विस्तार आयाम देता है। इसके सेकेंड ईयर में आप में जो पेपर पढ़ते हैं उसके आधार पे आप शोध, रिसर्च, विज्ञापन, जनसंपर्क की एडवांस टेक्नोलॉजी और ऐसी कई संभावनाओं को तलाशते हैं जिसके जरिए आप भविष्य में नए रोजगार कर सकते हैं। ये तो आप जानते हैं कि सागर में जितना गहरा उतरेंगे उतने मोती पाएंगे। सागर से अगर आपको मोती चुनना है, कोयले की खान में हीरा खोजना है, तो आपको गहराई में उतरना होगा। तो PG diploma in journalism and mass communication और पत्रकारिता कोर्स में यही अंतर है आपके साथ में कि जब आप इस कोर्स को करते हैं आप निश्चय ही बारीकियां जान लेंगे, लेकिन ये डिप्लोमा कोर्स है और ये डिग्री कोर्स है। तो जो अंतर आपको डिप्लोमा और डिग्री में मिलता है वो एक बहुत बड़ा अंतर है। दूसरा सबसे बड़ा अंतर एमजे कोर्स का है कि एमजे कोर्स करने के बाद आप इससे नेट निकाल सकते हैं, यूजीसी जेआरएफ कर सकते हैं, भविष्य में शोध और रिसर्च कर सकते हैं। तो इससे आपके पास एक करियर के कुछ नए विकल्प उभर के सामने आते हैं, जो कि रिसर्च एजेंसीज होती हैं, जो कि शोध में जुड़ी संभावनाएं होती हैं, और साथ-साथ में एकेडमिक में, जैसे कि मैं आपको पढ़ा रही हूँ, अगर आपके पढ़ाने में रुझान है, आप कुछ करना चाहते हैं, आप विद्यार्थियों के लिए कुछ देना चाहते हैं, तब फिर आपको एमजे करना चाहिए कि आप नेट निकालिए, पीएचडी करिए और अपने साथ-साथ इस देश के भविष्य निर्माण में युवाओं को आगे लाइए और अपने जो भी विचार क्षमता है उससे आप कर सकते हैं। तो एमजे आपको पत्रकारिता की अनेक संभावनाएं देता है।
इसके बाद में जो कोर्स आप ये देख रहे हैं PG diploma electronic media and film production, ये कोर्स हमारे यहाँ का स्पेशल कोर्स है। एक ऐसा कोर्स है जो कि एक साल में आपने जैसे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और फिल्म प्रोडक्शन, फिल्म प्रोडक्शन आज के समय में शॉर्ट फिल्मों का इतना ज़माना है। अगर आपसे मैं एक जिक्र करूं इस्माइल पिंकी, याद है आपको इस्माइल पिंकी? इस्माइल पिंकी मिर्ज़ापुर के पास की एक छोटी सी लड़की के ऊपर बनी हुई डॉक्यूमेंट्री जो कि भारत में आस्कर लेके आई। ऐसे बहुत सारी फिल्में हैं जो कि मोबाइल से बन जाती हैं, शॉर्ट फिल्म फेस्टिवल होते हैं, या अगर आपको कभी भी हमारे विश्वविद्यालय से जुड़े होंगे या पुरानी वेबसाइट पर जाके देखेंगे तो हम लोगों ने कुछ समय पहले विश्वविद्यालय का पहला फिल्म फेस्टिवल दर्शन शास्त्र विभाग के साथ मिलकर कराया था, जिसमें कि हमने पूरे भारत से तरह तरह की बनी फिल्मों को दिखाया था और किस तरीके से फिल्मों में और अच्छा हो सकता है, कैसे हम फिल्मों में जा सकते हैं, कैसे हम अपनी फिल्मों का निर्माण कर सकते हैं, फिल्म प्रोडक्शन क्या होता है, फिल्म की टेक्निक क्या होती है, इस सारी चीज़ों के बारे में हम जान समझ सकते हैं। और ये डिग्री आपको बहुत ज़्यादा लाभ देती है। अगर आप एमजे के साथ ये डिग्री कर लेते हैं या किसी और मास्टर डिग्री के साथ में ये डिग्री आप कर लेते हैं तो आपको एक प्रोफेशनल कोर्स की जानकारी होगी। दोस्तों और प्यारे विद्यार्थियों, आज आप ये बात जानते हैं कि डिग्री सब कुछ नहीं है। हमें अगर सफल होना है तो मैं जस जितने साल से पढ़ा रही हूँ अपने विद्यार्थियों से एक बात कह रही हूँ, सफलता का सिर्फ तीन मंत्र है, लक, लिंक, टैलेंट। लक, किस्मत बहुत ज़रूरी है, लेकिन किस्मत बनती कैसे है? हमारी मेहनत से। तो जो हम फिल्म इंडस्ट्री की बात करते हैं या शॉर्ट फिल्में या लघु फिल्मों की बात करते हैं तो ये कोर्स हमारे लिए एक व्यापक आयाम प्रस्तुत करता है। सिर्फ एक साल का कोर्स है। अगर आप किसी भी इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं और आप कुछ और भी काम कर रहे हैं, आपको एक प्रोफेशनल डिग्री देनी है तो आप इस डिग्री को ले सकते हैं, काम कर सकते हैं। ये भी एक साल का कोर्स है, ये वार्षिक पद्धति पे है। PGDJRMC जैसे कि नाम से आप देखेंगे ये पीजी डिप्लोमा कोर्स है, लेकिन RJMC होने, ये आर जो है ये ग्रामीण पत्रकारिता को रिप्रेजेंट करता है, रूरल जर्नलिज्म। आप जानते हैं हमारा भारत जो है गांव का देश है, हमारा भारत जो है कृषि प्रधान देश है। कोविड नाइन्टीन में विदेशों से लोग वापस आए भारत में और भारत के शहरों से लोग वापस गए गांव में। चाहे हम कितना भी कह लें किसान नहीं होगा, खेती नहीं होगी, गांव नहीं होंगे तो हम विकसित नहीं हो सकते हैं। कंक्रीट की इमारत बना लें, उन इमारतों में हम सूरज को छिपा लें, चांद को खोजें और आसमान में रातों को जाग के निहारें। सफलता की अगर बुलंदियों पे जाना है तो आपको गांव के विकास की ओर ज़रूर जाना होगा, गांव को समझना होगा। तो ये कोर्स आपको पंचवर्षीय योजनाएं, गांव की जी भी व्यवस्थाएं हैं, ग्रामीण पत्रकारिता में आप कैसे अच्छा कर सकते हैं, साथ में यूनेस्को, यूनिसेफ, ये जो भी ऐसी अंतर्राष्ट्रीय वैश्विक संगठन है, सीधी सच्ची बात कि अगर आपको अपने देश की माटी से जुगाव है, आपको देश की माटी से लगाव है और आप अपने गांव के लिए कुछ अच्छा करना चाहते हैं, आप सिर्फ जीवन जीने में यकीन नहीं रखते हैं।
इन सारे कोर्सेज के विस्तार के बाद मैं कुछ और बातें आपको बताऊंगी जो मेरे पिछले लेक्चर में भी हैं, लेकिन जिन लोगों ने नहीं सुना उनके लिए या चीज़ों के लिए, कि सिर्फ पत्रकारिता जीवन जीने का कोर्स नहीं है, सिर्फ पत्रकारिता मीडिया का कोर्स नहीं है। इससे अगला जो मेरा व्याख्यान है, क्योंकि आप लोगों के इतने फीडबैक और प्रतिक्रियाएं आई कि मुझे बहुत खुशी है कि आप रूबरू कभी व्हाट्सएप के जरिए, कभी फ़ोन के जरिए, कभी फेसबुक से, कभी सोशल मीडिया से या कभी प्रत्यक्ष संपर्क द्वारा मुझसे जुड़ रहे हैं। जिस कोविड नाइन्टीन के दौर में अब दुनिया जब ऑनलाइन की ओर जा रही है, हमारा विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय सालों से ऑनलाइन व्यवस्था को तैयार कर रहा है। हमारा विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश का एकमात्र मुक्त विश्वविद्यालय है जो कि आपको इन सारे कोर्सेज का स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कराता है। हाँ दोस्तों, आपको ये देखने की या विद्यार्थियों आपको किताबों के लिए भी भटकने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप हमारे यहाँ से कोई भी ये कोर्स करते हैं तो इन सभी कोर्सेज का स्टडी मटेरियल जो है आपको विश्वविद्यालय उपलब्ध कराएगा। साथ में हम लोग जो भी फैकल्टीज़ हैं, जो भी स्टडी सेंटर्स हैं, वो सब आपको एक काउंसलिंग के जरिए आगे आपका मार्गदर्शन करेंगे, आपको क्या और कैसे करना है। और दोस्तों और मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं आपको ये श्योर करती हूँ, ये मैं आपसे कहती हूँ कि आप किसी भी स्टडी सेंटर में पढ़ रहे हो, लेकिन अगर आप उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय के विद्यार्थी हैं, आप पत्रकारिता का कोई भी कोर्स कर रहे हैं, इनमें से कोई भी कोर्स कर रहे हैं, तो आपको कोई भी संकट आता है, मेरा सी you ji number website पे उपलब्ध है। मैं 10 से 5 विश्वविद्यालय में रहती हूँ, आप मेरी काउंसलिंग में आ सकते हैं, आप कभी भी मुझसे पूछ सकते हैं। परंतु एक शर्त है दोस्तों, ऑफिस टाइम पे, क्योंकि कहीं ना कहीं आप लोगों के साथ एक ये चीज़ होगी कि आप अपनी सुविधा के अनुसार कभी भी फ़ोन कर लेते हैं। फ़ोन करना बहुत अच्छी बात है, मैं ईमेल्स पे भी जवाब देती हूँ, मेरे पास काफ़ी आप लोगों की ईमेल्स भी आती हैं, शिकायतें, सुझाव, प्यार और पढ़ाई की बातें सभी आती हैं। कोविड नाइन्टीन में ऑनलाइन क्लासेस भी के लिए मैंने अपना एक पर्सनल यूट्यूब चैनल भी चलाया था, जिसमें मैंने घर से बैठ के आपको उत्साह, मोटिवेशन और पत्रकारिता की कई चीज़ें बताई थी। उस पर भी मेरे काफ़ी सारे वीडियो पड़े हुए हैं, आप जान सकते हैं। अब स्टूडियो खुल चुका है, दुनिया फिर से चलने लगी है, तो क्यों ना हम भी अपने हौसलों को उड़ान दें। और आज मैं फिर से एक बार आपके सामने हूँ इन हौसलों को उड़ान देने के लिए। तो बात जहाँ छोड़ी थी मैंने ग्रामीण पत्रकारिता की, तो अगर गांव का विकास करना है, आप एक किसान हैं और आपको ये नहीं पता है कि कहाँ से हमें लोन मिलेगा, कैसे कौन सी स्कीमें चलेंगी, कृषि पत्रकारिता क्या होती है, ग्रामीण पत्रकारिता क्या होती है, पंचवर्षीय योजनाओं ने कैसे चीज़ें की हैं, ग्रामीण सामाजिक संरचनाएं कैसी होती हैं, ग्रामीण संस्थाएं क्या-क्या होती हैं, कैसे हम देश के समाज के विकास में गाँव में रहते हुए, हाँ दोस्तों, ये कोर्स आपको ऐसी संभावनाएं प्रदान करता है कि आप गांव में रहते रहते जहां पे आप हैं वहां के आसपास के स्टडी सेंटर में आप किसी भी कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। स्टडी मटेरियल आपके घर पहुंच जाएगा, आप उससे पढ़ेंगे संपर्क कक्षाओं द्वारा, ऑनलाइन द्वारा, ऑनलाइन क्लासेस द्वारा।
आप इनसे कुछ भी कर सकते हैं। दोस्तों, आज के लेक्चर में मैं एक विशेष रूप से आपको कुछ होमवर्क भी दूंगी और साथ में दूंगी बोनस टिप्स कि अगर आपको मीडिया में सफल होना है तो आपको क्या बोनस टिप्स चाहिए। तो इतने कोर्सेज के बाद में एक कोर्स ये आपको जो छोटा सा प्यारा सा नन्हा सा कोर्स दिख रहा है, ये सर्टिफिकेट कोर्स है। इसके आगे सी लगा हुआ है, ये सी रिप्रेजेंट करता है सर्टिफिकेट को। ये सी जो है ग्रामीण पत्रकारिता में सर्टिफिकेट कोर्स है, ये छः मंथ का है। ये भी आपको एक नई लगन और उत्साह देता है, लिखने पढ़ने की पद्धति बताता है। कभी-कभी मेरे इस कोर्स, इन दोनों कोर्सेज का एक बहुत बड़ा फ़ायदा, एक बहुत बड़ा वर्क है जो प्राइमरी के शिक्षक और अध्यापक हैं, जो भी मुझसे मिलते हैं। हमारे, मुझे ये बताते हुए बहुत हर्ष और खुशी हो रही है कि ऐसे कई प्राइमरी के शिक्षक और अध्यापक हैं जिन्होंने अलग-अलग कोर्सेज किए, लेकिन मुझसे संपर्क करके व्यक्तिगत रूप से जब कहा कि मैं स्कूलों में पढ़ा रहा हूँ, लेकिन मुझे बच्चों को पढ़ाने में उनको कैसे रचनात्मक तरीके से पढ़ाया जा सकता है, कैसे क्रिएटिव की जा सकती है। और बनारस की जो मेरी जो भी मित्र मंडली थी, उन लोगों ने भी इन कोर्सेज़ को करने में काफ़ी उत्साह के साथ किया। प्लस उन लोगों ने इन दोनों कोर्सेज़ को करने के बाद अपनी अपनी प्राइमरी एजुकेशन और प्राइमरी स्कूलों में बच्चों को कैसे रचनात्मक ढंग से पढ़ा सकते हैं, कैसे उनको लिखना, पढ़ना और बोलना बता सकते हैं, इसके बारे में भी ये कोर्सेज़ किए। तो आप ये मत सोचिए विद्यार्थियों कि ये कोर्स करके सीधे-सीधे आपके लिए पत्रकारिता की अपार संभावनाएं हैं। इन कोर्सेज़ को करने के बाद आप अपनी क्षमताओं का विस्तार करके किसी भी सेक्टर में आप अगर हैं, मैं अभी आपको बताऊंगी इसके बाद कि कैसे किन-किन क्षमताओं के साथ में आप आगे बढ़ सकते हैं। तो आप किसी भी सेक्टर में हैं, मीडिया में भी आप आगे जा सकते हैं, लेकिन अगर आप प्राइमरी में पढ़ा रहे हैं, आप किसी और जगह पढ़ा रहे हैं, लेकिन आपके अंदर ये उत्साह है कि मुझे कुछ देश के लिए करना है, मेरे पास पैसा तो आ रहा है, क्योंकि यहाँ हमारा इस हमारे विश्वविद्यालय की एक खास बात और है कि आप नौकरी में रहते हुए, जैसे मैंने पहले आपको बताया कि आपको घर बैठे पुस्तक मिल जाएंगी, आपको कहीं जाना नहीं है, कोई लाइब्रेरी कंसल्ट नहीं करनी, स्टडी मटेरियल आपके घर पे आ जाएगा। तो दूसरी हमारे यहाँ की ये व्यवस्था अच्छी है कि अगर आपको कभी नौकरी मिल गई है और आप एक ऐसा जीवन काल जी रहे हैं जब आपकी एज हो चुकी है या आप देश के लिए करना चाह रहे हैं पर आपके पास समय का अभाव है, आपके अंदर पढ़ने लिखने का रुझान है, आपके अंदर रचनात्मकता है, लेकिन आप सही समय पर उसे निकाल नहीं पा रहे, तो ये सारे कोर्सेज आप लोगों के लिए बहुत मददगार साबित होंगे, क्योंकि ये कोर्सेज आपको नौकरी के साथ साथ जीवन में उमंग, उत्साह और देश के लिए कुछ अच्छा करने का जज्बा देंगे। दोस्तों, चाहे आप कोर्स कोई भी करते हैं, इन कोर्सेज में आपको अच्छा बोलना, अच्छा लिखना और अच्छा पढ़ना सिखाया जाता है। और आप तो सब जानते हैं कि शब्द शब्द सब कहें, शब्द के हाथ ना पाँव, एक शब्द मल्हम बने दूजा दे घाव। तो अगर आप अच्छा बोलेंगे, अच्छा पढ़ेंगे और अच्छा लिखेंगे तो निश्चय ही आप कोई भी नौकरी कर रहे हो, कहीं पे भी हो, आपके लिए अपार संभावनाएं आ जाएंगी। तो ये सारे कोर्सेज दो तरीके से हैं, एक तो उनके लिए हैं जो कि इसको पढ़ के सीधे और डायरेक्ट प्रत्यक्ष रूप से मीडिया में आना चाहते हैं। तो दोस्तों आपका स्वागत है, एडमिशन चल रहे हैं, प्रवेश का समय है, आप इनमें से किसी भी कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं।
और आप अपनी चीज़ों को संभावनाएं तलाश सकते हैं। दूसरा वो वर्ग है जो कि नौकरी कर रहा है, जिसके पास सब कुछ है लेकिन रचनात्मकता नहीं है, जीवन में एक उदासी सी है, कुछ सीखना चाह रहा है, कुछ करना चाह रहा है और एक रूटीन के ढल्ले से जो रोज़ की कहानी होती है उससे बचना चाह रहा है, तो इन कोर्सेज़ को कर सकता है। ये जो मैंने तीन कोर्सेज आपको बॉक्स में दिखाए हैं, ये तीन कोर्सेज जो हैं विश्वविद्यालय पत्रकारिता से जुड़ा हुआ ही रन कर रहे हैं, लेकिन इन कोर्सेज को करने के लिए यह बहुत ही व्यावसायिक और प्रोफेशनल है, जिसमें कि एक डिप्लोमा है, डिप्लोमा इन फोटोग्राफी। अब फोटोग्राफी तो आप जानते हैं कि कितनी रोचक होती है, फोटोओं में एक शब्द जो है कितनी कहानियाँ कह जाता है, लेकिन एक चित्र जो है हजारों लाखें बातें बया जाता है। हम जो शब्दों से ना कह पाए उसको चित्र के माध्यम से बता सकते हैं। और ये एक प्रोफेशनल कोर्स है जिसको करने के बाद आप किसी भी संस्थान में जो भी एडिटिंग का काम करना चाहते हैं, कैमरा पर्सन्स बनना चाहते हैं, भविष्य में कहीं और काम करना चाहते हैं, किसी ऑफिस वगैरह में काम करना चाहते हैं, या अपना स्टूडियो खोलना चाहते हैं, या किसी यूनिवर्सिटी वगैरह में जाके, मतलब जो भी आपके साथ कम फोटो पत्रकारिता से जुड़ी हुई बातें हैं। किसी प्रेस में अगर आप रिपोर्टर बनना चाह रहे हैं तो आप जानते हैं रिपोर्टर के साथ में हमेशा एक फोटोग्राफर या कैमरामैन होता है। किसी मीडिया हाउस में आप जाते हैं, आप जानते हैं कि हर जगह होता है। ऐसा कोई संस्थान नहीं है जहां फोटो की ज़रूरत ना पड़े, ऐसा कोई समारोह नहीं है, चाहे वो घर की शादी हो, चाहे वो ऑफिस का बड़े से बड़ा कॉरपोरेट कम्युनिकेशन का कल्चर हो, चाहे वो इंटरनेशनल ग्लोबल मीट हो। अगर आप हमारे माननीय वर्तमान प्रधानमंत्री जी को भी अगर आप देखें तो उन्होंने मीडिया की समझ और मीडिया का सही प्रयोग, अगर हम सत्ता या विपक्ष की बात भी करें तो कहीं ना कहीं फ़ोटोओं का बहुत महत्व होता है। हम इन्हीं फ़ोटोओं से एक अच्छा हास्य भी उत्पन्न कर सकते हैं और इसी फ़ोटोओं से हम विवसना और एक ऐसा दृश्य भी उपस्थित कर सकते हैं कि हृदय विदारक दृश्य हो और हमारा दिल चीख उठे। तो फोटो की समझ और कैमरे के साथ आप कैसे खेल सकते हैं, कैसे जा सकते हैं, इसके लिए संभावनाएं, आप अपना व्यक्तिगत काम कर सकते हैं, फिल्म इंडस्ट्री में जा सकते हैं, विश्वविद्यालयों में काम कर सकते हैं, जहाँ पे भी फ़ोटो की ज़रूरत होती है, मीडिया हाउसेज में जा सकते हैं, अपना काम छोड़ सकते हैं, अपना काम कर सकते हैं, साथ में कुछ लोगों को असिस्ट कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारी संभावनाएं हैं, बाकी और भी जवाब मिलेंगे। और ये दो छोटे कोर्सेज जो देख रहे हैं, ये उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय का उर्दू विभाग चलाता है, परंतु इन कोर्सेज को इनके साथ मैंने इसलिए मर्ज किया क्योंकि हमारे उर्दू विभाग में काफ़ी अच्छे शिक्षक हैं और काफ़ी अच्छा इसका भी वो है। ये कोर्स है diploma in Urdu journalism and mass communication, और ये जो है D U N R A, ये कोर्स है आपका diploma in Urdu news writing and anchoring. तो प्यारे विद्यार्थियों, जिनकी उर्दू भाषा अच्छी है या जो उर्दू में कुछ अच्छा करना चाह रहे हैं, जैसे कि जब मैं लखनऊ दूरदर्शन में थी तो एक पूरा अलग से प्रोग्राम चलता था अदबी दुनिया।
आप जानते हैं कि उर्दू एक उर्दू का एक समृद्ध साहित्य रहा है। उर्दू जो है हमारे ज़ुबान पे चढ़ी हुई एक भाषा है, कहीं ना कहीं शब्दों की समावली रही है, भाईचारे और अपनत्व की भाषा रही है, उसका एक पर्टिकुलर ऐसा समुदाय है और एक ऐसा वैश्विक स्तर पे हमको ग्लोबल ये मंच प्रदान करता है। तो ये दोनों कोर्सेज जो हैं हमारा विश्वविद्यालय का उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन के ये दोनों जो पत्रकारिता से जुड़े कोर्सेज हैं, इसके लिए उर्दू भाषा के जानकार और विशेषज्ञ शिक्षक हैं जो कि आपको इसके बारे में जानकारी देते हैं। तो अगर वो विद्यार्थी जो कि उर्दू भाषा में कुछ अच्छा करना चाह रहे हैं, उर्दू में डिप्लोमा लेना चाह रहे हैं, तो वो इस कोर्स को कर सकते हैं। ये भी पत्रकारिता एवं जनसंचार का जुड़ा हुआ कोर्स है, मीडिया से जुड़ा कोर्स है। ये आपको अलग से तैयारी कराता है। स्पेशली इस कोर्स की खास, इस इन दोनों कोर्सेज को बॉक्स में रखने की खास वजह ये है क्योंकि ये दोनों जो स्पेसिफिक कोर्स हैं, ये दोनों, ये और एक ये DUJMC और DUNRA, ये कोर्स विश्वविद्यालय का पत्रकारिता विभाग नहीं उर्दू विभाग चलाता है और उर्दू विभाग के प्रधान अध्यापक जो हैं आपको इसके बारे में सारी जानकारियाँ देते हैं और उर्दू के शब्दों का कैसे प्रयोग कर सकते हैं, उर्दू की चीज़ों को कैसे लिख सकते हैं, तो ये कोर्सेज आपको करता है। दोस्तों इन कोर्सेज को भी अगर आप करते हैं तो आपको एक तो विश्वविद्यालय के उर्दू विभाग का पूरा सहयोग मिलेगा, साथ में उर्दू भाषा आपके साथ है, लेकिन उन्हें बोलना कैसे, उसे लिखना कैसे, आप उसका कैसे उपयोग कर सकते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में मैं आपको जानकारी दे सकती हूँ। तो ये एक मैंने संक्षेप में आपको बताया कि इस विश्वविद्यालय में कितने कोर्सेज चल रहे हैं। उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय, मैंने जैसा कि आपको बताया, आप घर बैठे कर सकते हैं, नौकरी करते हुए कर सकते हैं। और हमारी वो बहन माताएं जिनकी अच्छे समय पे शादी हो गई है, जिनके अपने बच्चे हैं, जिन्होंने पारिवारिक जिम्मेदारियां पूरी कर ली हैं, वो पढ़ना चाह रही हैं, वो कुछ करना चाह रही हैं, वो अपने बच्चों में अच्छे संस्कार देना चाह रही हैं, वो आगे बढ़ना चाह रही हैं, वो भी इन सब कोर्सेज को करके समाज में एक प्रतिष्ठित और अच्छे जीवन के जीने के लिए कर सकती हैं। दोस्तों आपको एक फिल्म याद होगी इंग्लिश विंग्लिश। चलिए कोर्सेज के बारे में बात कर ली, अब हम आपको बताते हैं इनकी संभावनाएं, चीज़ें और आप कैसे इसके बारे में सफल हो सकते हैं। एक फिल्म आपको याद होगी इंग्लिश विंग्लिश, अभिनेत्री श्रीदेवी जी की फिल्म थी, बहुत ही बढ़िया फिल्म थी, मुझे काफ़ी अच्छी लगी, उम्मीद करते हैं आपको भी अच्छी लगी होगी। एक ऐसी महिला जो कि सब कुछ करती है, एक ऐसी महिला जो परिवार का आधार है, जिसने लोगों को चलना सिखाया, अपने बच्चे को बोलना सिखाया, लेकिन जब उसके बच्चे बड़े हुए तो उनको अपनी ही माँ पे शर्म सी आने लगी, और वो क्यों? क्योंकि वो अंग्रेजी नहीं बोलती थी। तो यहाँ पे ये खैर एक परिप्रेक्ष्य में इसलिए जिक्र कर रही हूँ कि अगर आप ऐसी हाउसवाइफ हैं या आप ऐसी वो हैं जिनके अंदर बहुत सारी संभावनाएं हैं, सपने हैं, उड़ान है। मैं बहुत सारे ऐसे अपने दोस्तों से मिली, महिलाओं से मिली, भाभी जी लोगों से मिली, मेरा आसपास में समाज सेवा के जो ये काफ़ी लोगों से मिलना रहता है। मेरी पीएचडी के दौरान मैं गांव-गांव गई, घर-घर गई, लोगों से व्यक्तिगत संपर्क किया और मैंने एक चीज़ देखी। अगर मैं आपको अपना एक पर्सनल व्यक्तिगत अनुभव बताऊं तो मेरे सामुदायिक रेडियो पे पीएचडी है। सामुदायिक रेडियो एक अलग विधा है जिसके बारे में कभी आपको विस्तार से बताऊंगी, क्योंकि ये तो वो सागर है पत्रकारिता कि आप पूछते जाइए, हम बताते जाएंगे, और ये अखंड काव्य है जो कभी ख़त्म नहीं होगा। तो अगर मैं सामुदायिक रेडियो को यहाँ पे लाएंगे तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। लेकिन हाँ, सामुदायिक रेडियो की एक ख़ास बात ये थी कि भारत के गाँवों से लेके घरों में छुपी प्रतिभाओं को निकालना। तब मैंने देखा, मैंने जाना कि जो महिलाएं हैं उनके अंदर बहुत संभावनाएं हैं, बहुत रोचकताएं हैं। कईयों की डायरियों में कविताएं बंद हैं तो कईयों के दिलों में कई कहानी छुपी हैं। कईयों का कहना है बोलने को शब्द बहुत हैं लेकिन लिखे कैसे हम जानते नहीं। हम जिन किताबों को पढ़ते हैं उनको पढ़ते हैं, लेकिन उन महिलाओं ने जो कि हाउसवाइफ हैं, जो कि वो चीज़ें कर रही हैं, उन्होंने उस जीवन को जिया है और वो कर सकते। लेकिन उनको दिक्कत क्या आती है कि हम इसको लिखें कैसे, हम इनको कैसे करें, कैसे हम स्कूल की पेरेंट्स टीचर मीटिंग में जाएं तो हम एक रुतबे के साथ कह सकें कि मैंने भी ये कुछ किया है, मैं भी कुछ कर रही हूँ, मैं भी कुछ लिखती हूँ। तो अगर आप हमारे इन सब कोर्सेज़ को करती हैं तो निश्चय ही हमारे पास बहुत सारी संभावनाएं हैं। इसके बाद बातें लंबी हो रही, मैं जो अगला वीडियो आपको बताऊंगी उसमें मैं ये बताऊंगी कि कौन-कौन से मीडिया के और क्षेत्र हैं जो मैं पहले भी मैंने बताया था, कैसे कैसे आप उन चीज़ों को कर सकते हैं, उन सारी चीज़ों के बारे में बताऊंगी। और एक चीज़ जो मैंने आपसे कही थी कि मैं होमवर्क हमेशा देती हूँ। मैं एक ऐसी टीचर हूँ ना कि सिर्फ वन वे कम्युनिकेशन पे बिलीव नहीं करती, नो वे, मैं कभी वन वे कम्युनिकेशन पे बिलीव नहीं करती हूँ। बिलीव माई वर्ड्स कि अगर आपको पत्रकारिता में जाना है, मीडिया में जाना है, और प्यारे विद्यार्थी आप सब तो मेरे प्यारे हो ही, ये ना सोचो कि वो लोग कर रहे हैं तो मेरे लिए तो कोई संभावना ही नहीं है। अरे आपके लिए तो पूरी मीडिया बची हुई है, आप तो देश के युवा आधार हो। ये तो मैं उन लोगों को बता रही हूँ कि ये कोर्सेज वो लोग भी कर सकते हैं जिनको पता नहीं है। प्राइमरी में जॉब मिल गई है, देश के लिए करना चाह रहे हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता है। मैं दो तीन स्कूलों में गई पंद्रह अगस्त में, जब मुझे बुलाया गया गेस्ट बना के प्राइमरी स्कूलों के, मेरी जो कई जानने वालों उन्होंने, तब मुझे लगा कि यहाँ कितनी संभावनाएं हैं। देश को सुधारना है तो गांव को सुधारना है, गांव के टीचरों को सुधारना है। तो सिर्फ मीडिया नहीं, अगर आप प्राइमरी के शिक्षक हो चुके हैं या कहीं और शिक्षक हो चुके हैं, किसी ऑफिस में हो चुके हैं, तो आप इन कोर्सेज़ को प्लीज़ कीजिए, क्योंकि ये कोर्सेज कोर्सेज नहीं हैं, ये कोर्सेज ऐसे कोर्सेज हैं जो आपको जीने का आधार देते हैं, बोलने का आधार देते हैं। मेरा जो अगला व्याख्यान है वो इसी बात पे है कि कोविड नाइन्टीन में बहुतों की नौकरी जा रही है, बहुत लोग निराश हुए हैं, बहुत लोग हताश हुए हैं, लेकिन अब क्या और कैसे करें। और दोस्तों यकीन मानिए, मैं सिर्फ बातों पे नहीं, ज़मीनी हकीकत पे बिलीव करती हूँ, और मैंने खुद भी उसी रास्ते से काम पाए हैं और मेरे कई दोस्तों ने भी पाए और दुनिया में भी लोग पा रहे हैं। बुराई सब कुछ है, लेकिन अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल का जो पर्सनल चैनल है मेरा, साधना की साधना राइटिंग एंड क्रिएशन, उसमें मेरी एक कविता एक प्रतिशत कि अगर आप अकेले भी हैं तो भी आप जो हैं कुछ ना कुछ कर सकते हैं, कुछ ना कुछ आप पा सकते हैं, आपको चलने की ज़रूरत है। महात्मा गांधी अकेले ही थे, लेकिन नमक आंदोलन हो गया ना, दांडी मार्च निकाल दिया। अकेले ही थे आइंस्टाइन, लेकिन ई बराबर एम सी स्क्वायर का फार्मूला दे दिया। एडिसन अकेले ही थे, कितनी हजार गलतियों करने के बाद उन्होंने एक बल्ब दे ही दिया। तो कभी आप ये मत सोचो कि आप अकेले हो, आप अकेले नहीं, आप एक भीड़ को अपने पीछे ले जाने का हौसला और जज्बा रखते हो। लेकिन आप इसमें करें कैसे? दोस्तों एक बात मैं आपका एक भ्रम को आज इस वीडियो के जरिए मैं बिल्कुल क्लियर कर देना चाह रही हूँ, बिल्कुल स्पष्ट शब्दों में बता दे रही हूँ कि मीडिया के साथ सबसे बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण या चुनौती की बात यह है कि लोग ये समझते हैं कि ये कोर्स करके सिर्फ हम टेलीविज़न में जाएंगे और हम सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में जाएंगे, लेकिन ये एक इकलौता कोर्स ऐसा है। इसके अलावा अगर एक कोर्स है, आप दर्शन शास्त्र की बात कर सकते हैं, तो दर्शन शास्त्र आपको जीवन की पद्धति के बारे में बताता है, और दूसरा कोर्स है आपका पत्रकारिता। पत्रकारिता एक ऐसा कोर्स है, अगर आपने कहा होगा अंतर अनुशासनिक या इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच तो अब आ रहा है, लेकिन पत्रकारिता में तो हर का समावेश है। साइंस के रिपोर्टर के लिए जगह है, साइंस रिपोर्टर बन जाइए, गांव के आदमी के लिए जगह, हर आदमी के लिए जगह है। और इसका बेस आधार क्या है आप बताइए? इसका बेस आधार है अच्छा बोलना, अच्छा लिखना, हम कैसे प्रेजेंटेबल हों। आप पर्सनालिटी डेवलपमेंट के पचासों कोर्स कर लेते हैं, हज़ारों जगह जाके आप कहते हैं कि मुझे इंग्लिश बोलना नहीं आते, मुझे इंग्लिश सिखा दीजिए, लेकिन अगर आप इस कोर्स को करते हैं तो आपको इंग्लिश बोलना, लिखना, प्रेजेंट करना और अपने आप को सेट करना, ऑफिस को कैसे मैनेज करना है। और ये बताइए दोस्तों, अगर आपको अच्छे से बात करना आ गया, अपने ज्ञान को, क्योंकि मुझसे सबसे बड़ी मैंने मीडिया इस वक्त समाज में मैं एक चीज़ देख रही हूँ कि सबके अंदर क्षमताएं अपार हैं, पर उन हनुमान जी को रास्ता बताए ऐसे जामवंतों का अभाव है। तो अगर आप मीडिया के कोर्सेज करते हैं तो दोस्तों मीडिया की जो चुनौतियां उन पर तो मैं अगले लेक्चर में बात करूंगी, लेकिन ये निश्चय है कि अगर आपको अच्छा बोलना लिखना आता है तो आप ना सिर्फ अपने जीवन को समझ सकते हैं, बल्कि वास्तव में आप भारत देश के साथ साथ अपने आसपास का भी भला कर सकते हैं, विस्तार कर सकते हैं। और अब आती है बारी होमवर्क की। तो दोस्तों होमवर्क में आपने इतने सारे कोर्सेज देख लिए, सारी चीज़ें कर ली, और अगर आप करना चाह रहे हैं, आपको कोई दिक्कत परेशानी है, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए और मुझे प्लीज़ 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 ये बताइए कि आप कौन सा कोर्स करना चाहते हैं या कौन सा कोर्स नहीं करना चाहते हैं, या कभी आपके मन में क्या कुछ ऐसी दिक्कत आई कि आप कभी लिखना, मैं नहीं कह रही कि आप कोर्स करो, कोर्स करना जरूरी, लेकिन अगर आपको कभी ऐसी दिक्कत भी आई कि मैं कुछ बोलना चाह रहा था और अचानक पब्लिक स्पीकिंग का फियर है मुझे, मुझे लिखने में बातें नहीं समझ में आती हैं, मैं इंटरव्यू देने जा रहा हूँ, how to improve interview skills, ये सारी ऐसी कुछ ऐसी क्या-क्या चुनौतियाँ आ रही हैं आपके साथ, क्या-क्या दिक्कतें आ रही हैं, आप सब नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए, डेफिनेटली मैं सबका जवाब दूंगी। और एक और आखिरी बोनस टिप्स, जो मैंने कहा कि मेरे हर लेक्चर की एक ख़ास बात आपसे होगी कि मैं आपको दूंगी एक बोनस टिप्स।
तो आप जीवन जैसा भी जीजिए, कोर्स कोई भी कीजिए या कोर्स ना भी कीजिए, लेकिन अच्छा बोलना, अच्छा लिखना और अच्छा पढ़ना, यानी कि अभिव्यक्ति, अभिव्यक्ति बहुत ज़रूरी है दोस्तों। अभिव्यक्ति ही आपको रचनात्मक बनाती है और सृजनात्मक बनाती है। अगर आपने अच्छी अभिव्यक्ति कर ली, अच्छी रचनात्मक क्षमता है आपके अंदर, तो निश्चय ही believe my word, you will improve, you will success and आप एटलीस्ट अपने लाइफ में एक सकारात्मक जीवन के साथ साथ में एक सुकून भरी ज़िंदगी जी पाएंगे। और पैसों की तो आप चिंता बिल्कुल मत करो, when you follow your heart, money will follow you. ये सिर्फ एक कथन नहीं है। अगर आप अपने दिल की सुनते हैं, करियर में मैं करियर काउंसलिंग अलग से करती रहती हूँ। मेरे लेक्चर में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है कि मैं टॉपिक से जंप कर जाती हूँ, लेकिन कभी आप करियर काउंसलिंग की बात करें तो मैं व्यक्तिगत रूप से भी करती हूँ, कोई लेक्चर भी बना दूंगी अगर आपने फीडबैक पे कमेंट किया तो। नहीं तो मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगी कि करियर जब सफल कब होता है, जब आपको उसको जीने में मज़ा आता है, जब आप जीवन में खुश होते हैं, जब आप वो काम करते हैं जो काम करने में मज़ा आता है। तो निश्चय मानिए कि पत्रकारिता आपके जीवन में मज़ा तो ज़रूर ले आएगी। आपको किसी से डरने की ज़रूरत नहीं रहेगी, आपको बहुत सारी नॉलेज आ जाएगी, आपको प्रेस लॉ पता चल जाएंगे, आपको कॉपीराइट एक्ट पता चल जाएगा। आप किसी और विषय से भी कर रहे हैं, अगर आप लॉ कर रहे हैं, फिर आपने अगर मीडिया, अच्छा हमारे इन सारे कोर्सेज़ की खास बात क्या है, ये खास करके जितने भी डिप्लोमा कोर्सेज़ हैं इनकी खास बात ये है कि ये सिर्फ आपको मीडिया में स्कोप नहीं देते हैं। अगर आपने लॉ किया हुआ और आपने CRJMC ये इन सारे कोर्सेज कर लिए तो आप उसके स्पेसिफिक वकील बन सकते हैं। अगर आपने ऑफिस मैनेजमेंट का कोई कोर्स किया और आपने इन सारी चीज़ों को किया है तो आप उस special office in front of office के काम को देख सकते हैं, आप PRO बन सकते हैं। खैर इस पर एक पूरा पूरा व्यक्तिगत लेक्चर मेरा अलग से पड़ा हुआ है करियर अपॉर्चुनिटीज़ पे, आप उन पर काम कर सकते हैं, उन पर देख सकते हैं। और अंतिम और लास्ट बात, प्यारे विद्यार्थी, बहुत सारे स्टूडेंट्स का मेरे पास फ़ोन आता है कि मैडम क्या हम इंग्लिश में आंसर लिख सकते हैं, मैडम क्या हमारा विश्वविद्यालय इंग्लिश में पढ़ाता है? तो definitely I will provide you all information and content in English, but हमारे यहाँ का जो स्टडी मटेरियल है, our study material based on Hindi, क्योंकि हम हिंदी भाषी और हिंदी भाषा के विकास पर बिलीव करते हैं। लेकिन विद्यार्थियों, एक चीज़ जो मैं बोनस टिप्स की बात कह रही हूँ, आप किसी भाषा पे निर्भर मत होइए कि मुझे हिंदी आती है तो मैं अंग्रेजी नहीं सीखूंगा, मुझे अंग्रेजी आती है तो मैं हिंदी नहीं सीखूंगा। जैसे अगर आज मैंने आपको ये कोर्सेज़ के बारे में बताया, मैंने एक उर्दू भाषा का जिक्र भी आपसे किया कि अगर आपको जितनी भाषाएं आएंगी, जितनी भी भाषाएं आएंगी, आपके लिए करियर की उतनी संभावनाएं होंगी। अगर आज के समय में देखिए, पहले सिर्फ हॉलीवुड था, फिर बॉलीवुड हुआ, फिर आपका ल-, हाँ, भोजपुरी सिनेमा हुआ, पर आज के समय में टॉलीवुड या जो साउथ इंडियन, तेलुगु, तमिल या मूवीज़ हैं, तो कहीं ना कहीं रीजनल भाषाओं को भी अपार संभावनाएं मिल रही हैं। तो अपनी को हमेशा लर्निंग प्रोसेस में रखिए, हमेशा सीखने के प्रोसेस में रखिए। और विश्वविद्यालय की तरफ से, मेरी तरफ से ये आश्वासन है कि आपको किताबें हिंदी में भले जाएँ, पर आपको when you feel You will speak with me, you will contact with me. I will provide all information regarding English communication skills, English study material and also good authors and good subject book. क्योंकि अगर आप कुछ करना चाह रहे हैं, हमारा विश्वविद्यालय आपको पर्याप्त पुस्तकें उपलब्ध कराता है, परंतु हमारी हर एक की सीमाएं होती हैं। हमारे विश्वविद्यालय आपको अभी हिंदी में स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करा रहा है, कुछ कोर्सेज में इंग्लिश में करा रहा है, कुछ में हिंदी में करा रहा है। तो दोस्तों आप भाषाओं पे मत उलझो, क्योंकि आज के समय में गूगल ट्रांसलेट ने हर भाषा को चीज़ें कर दी, हर भाषा की सामग्री उपलब्ध है, हर भाषा की अच्छी किताबें उपलब्ध हैं। तो और आपको जो काउंसलिंग क्लासेस चाहिए, आई विल बी देयर, मैं आपके लिए हूँ, आप मुझसे कॉन्टेक्ट करिए। I will communicate, I will give you all information, I give you suggestions, I give you the some reading and references book. So you can make our, your notes and you can you good study in, in English. So there is no problem, there is no language barrier. आप हिंदी में लिखिए, आप इंग्लिश में लिखिए, जिसमें आप कंफर्टेबल हो लिखिए, बट लिखिए और बोलिए। तो दोस्तों मेरी अंतिम बात के साथ मैं आज के इस व्याख्यान को समाप्त करना चाहूँगी कि सपनों की उड़ान और हौसलों से पूरे होते अरमान। तो सपने देखिए, हौसले बढ़ाइए, निश्चय ही जमाना आपका साथ देगा। मैं Dr.Sadhana Srivastava, उत्तर प्रदेश राष्ट्रीय टंडन पत्रकारिता मुक्त विश्वविद्यालय के प्रयागराज कैंपस से आपके साथ आपके सपनों को पूरा करने, आपके हौसलों और अरमान में पूरा देने के लिए सदैव तत्पर हूँ। आपके फीडबैक और कमेंट्स का मुझे इंतज़ार है, क्योंकि आपके फीडबैक और कमेंट्स का नतीजा ही ये लेक्चर है। आपको जैसी डिमांड होगी वैसी सप्लाई होगी। आपसे हमारे लेक्चर अच्छे होते हैं, आपसे हमारी ज़िंदगी अच्छी होती है, हम मिल के एक टीम के रूप में ही काम कर सकते हैं। तो आपके कमेंट्स, प्रतिक्रियाओं का मुझे इंतज़ार है। तब तक के लिए नमस्कार।